एलो दोस्तो आज मैं आपके सामने नास्ते की एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे हम बहुती कम तेल में बना कर तयार कर सकते हैं और खाने में काफी ज़्यादा टेश्टी है और सबको काफी ज़्यादा पसंद भी आने वाना है तो फ्रेंच वीडियो में कुछ भी अब इस सबी चीजों को हमें मिला कर अच्छे से मिक्स कर लेना है तो बास इसकी स्टफिंग जो है वो तैयार हो गई है तो चलिए इसका आटा भी तयार कर लेती हैं तो यहाँ पर हमने गैस पर एक बरतन रखा है उसमें हमें दो आटी पानी डालना है और टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है थोड़ा सा अजवायन को क्रस करके डाल देना है अजवायन को क्रस करके डालने से इसका टेस्ट जो ह वो काफी ज़्यादा अच्छा आता है अब इसी में एक चम्मज मीठों आईल डाल देना है और पानी में उबालाने देना है तो बस देखे पानी यमारा अच्छा गरम हो गया है तो हमें करना क्या है यही पर हमें इसमें एक वाटी सूजी डालना है जिस कबसे हमने पानी डा पिर में आप देखेंगे कि ये ठीक होने नगा है और हल्वे की जैसा जमने नगा है पिर में आप देख सकते हैं ये तयार हो क्या है तो हमें इसे किसी बर्तन में निकाल लेना है और जो आलू की श्टपिंग हमने तयार की है इस आटे की टिक्की बना कर हमें उसके अंदर भर कर इस तरीके की टिक्किया बना कर तयार कर लेनी है तो फ्रेंट देखिए आलू की जो श्टपिंग तेयार की थी उसे इसके अंदर बहर कर सारे टिक्कियों को बना कर हमने तेयार कर लिया है अब आप इसे सेलो फ्राइ भी कर सकती है या पर मैं इसे डीफ्राइ कर रही हूँ उल हमरा अच्छा गरह में उसमें हमने टिक्कियों को डाल दिया है जब टिक्किया एक साइड से सीख जाएंगी तब हम इसे दूसरी साइड भी पलतेंगे तो आप देख सकते हैं टिकीआ हमारी अच्छे से फूल रही है और इन में नेचे की साइड एक अच्छा कलर आया है तो यही पर हम टिकीओं को पलट देंगे और टिकीओं को गोल्डन फ्राई होने तक अच्छे से फ्राई होने देंगे तो फ्रेंट्स यह लीजिए हमारे सारे टिक्कियां से कर तयार है आप यह डी फ्राई करिए या फिर सेलो फ्राई करिए या टिक्कियां खाने में काफी ज़्यादा टेश्टी लगती है और सबको काफी ज़्यादा पसंद भी आती है आप टिक्कियों को बना कर फ्रीजर में श्टोल भी कर सकते हैं जब भी भी आपको टिक्कियां फ्राई करनी हो तो आप फ्रीजर से निकालिए और इन्हें फ्राई कर लीजिए या फिर सेलो फ्राई कर लीजी प्रेंच वीडियो में कुद भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, सेर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताए तो फ्रेंच ये लिजी हमारे टिकिया तयार है, इन्हें आप चटनी के साथ खाईए, सौस के साथ खाईए ये टिकिया खाने में काफी ज़्यादा टेश्टी लगेंगी, सबको काफी ज़्यादा पसंद आएंगी तो मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए बार